इस देस के मीडिया ने इतना अनर्गल किया, इतना अनर्गल किया कि जो सावर कर था, उससेने बड़ी बक्वास लिखिए बाबा साथ बाबा साब बलिब दांक्टरम बेठ च्था के बारे में यह पतरकारों का जो चरित्रह बाबा साब के पृठते बड़ा दुश्मनी भर तो बाबा साब को भी उसका जवाब जब दिया ना बाबा साब ने क्या भासा बोली कि शाहुजी महराज का बाबा साब बहुत एहसान मानते थे और ये एक व्यक्ति की बहुत बड़ी विश्षिश्टा होती है कि किसी द्वारा किये गए उपकार के पृतिकर तक गया हो महल में तो कोहराम मच गया उन्हें का बड़ा विरोध होने लगा और जब वो शांती समालने के बाद भी इस्थापित नहीं परिवार में हुई तो वहां के कुछ समझदार लोगों ने कहा कि बहुत बड़े विद्वान है और हमारे शाहुजी महराज के पिरतिवों कृतग् बाबा साहिब डांक टंबर के पास संदे साया बाबा साब वहां गए उन्होंने उस व्यक्ति से बात चीत की जो उनके परिवार का इंग्लेंड गया था उन्होंने उस महिला से भी बात की जो अंग्रेज थी गोरी थी उन्होंने उनके परिवार के दूसरी जिम्मेदार ल महिलाओं के अधिकारों के सबसे बड़े पुरोधा थे उन्होंने उस महिला को उस मजधार से निकाला और उसके परिवार का हिस्सा बनाकर विधिवत विवा करा करके अपना दायत्व पूरा किया यह बात आई गई हो गई मगर करीब चार-पांच साल बाद एक बार बाबा स जब दर्वाजा खट-खट आया तो बाबा साब ने दर्वाजा खोला और वो दंग रह गए कि इतनी रात को एक जवान अंग्रेज महिला उसके दर्वाजे पर खड़ी है बाबा साब से कह रही है कि मैं वहां से लड़कर आई हूं और मैं वापी जाओंगी नहीं मिस्टर कोई बना के रखो मैं वापिस नहीं जाओंगी बाबा साब तो विदूर थे ना उनकी पत्री मर चुकी थी घर में कोई था नहीं मगर वो इस बात की प्रती बड़े सचेत थे कि जिस तरीके से एक बूड़ा व्यक्ति अपनी एकलोते बेटे की जान पर खेल कर भी उसकी र अब नपनhouse got कर रहे हैं वह इसलिए कर रहे हैं कि बाबा साहब यह मानना था उन्होंने कहा है कि कई जगे कहा है कि मैं इसलिए समल में चलता हूँ कि मैं बद्राम ना हो जा Nowadays समाज के नेताओं में बद्राम होने की होड़ लगी है एक अकेले इस अंदकार भरे अंधकार भरे इस हाकाश में एक अकेले धुरू के तारे हमें हमारे बाबा साहिब डांक टमबेट कर नजर आते हैं कि जो चरित्र के मामले में सबसे ज्यादा सतर्क थे उन्होंने अपने जीवन में जो सबसे बड़ा दंस जहेला वो ये जहेला पत्रकार हिता है क्यों कि कि यहां का ज क्याते हुँ क्यासिda लगया को प्राइम में जाके उन्होंने फिशिंग की फिशिंग करने के बाद बदूनम जब देखा तो उसमें एक छिंदू कि अखबार ने लिखा था हिन्सकब बेऩ कर वह उक्रे में आया मचली अमार के खाई तो वहाँ पर एक चांदी वाला पत्रकार थे बहुत बड़े बाबा साब के पिर्थी उनका बड़ा लगाओ था और अक्सर अपने प्रेस आते जाते बाबा साब से मिलके जाते थे जब आये ये एक हार्डिंग एवेन्यू जो आज पट्याला हाउस है ना उसके सामने कोने वाली कोठी जो टूटी पड़ी है तो तोड़ इसलिए दीक उनको पता क्या मचली पकड़कर मार के खा लिए तो डाक्टर अमचली पकड़कर हिंसक हो गया तुमको बता हूँ ब्रा करेगा क्या आज भी जाओ वहाँ पर बंगाल में हर एक बड़े आदमी के पास चाहिए वह ब्राह्मन है अपने घर में उसके एक कुंड जरूर मिलेगा पानी का एक जोड जलकुंड बावरी पुषकर्णी जरूर मिलेगी बड़ा नहीं मिलेगा छोटा मिलेगा उसमां पहा गया ना कि बाबा साब आप बिस्कुट और डवल रोटे खा कहा के अपने दिन पूरे करते हो क्योंने अपने घर में एक नर्स रख लेते उन्होंने यही कहा था कि अगर मैं घर में नर्स लाकर रख लेता हूं इस देश का मीडिया मुझे बदनाम कर देगा और मैं ब बाबा साब बोलते कुछ थे और यहां के परेसवाले लिखते कुछ थे बाबा साब 1948 में ला मिनिस्टर की हैसियत से लखनों गए लखनों में उन्होंने एक भाशन दिया बाशन जो दिया वो तो उन्होंने लिखा नहीं कुछ और अपनी तरफ से कार्पनिक लिख करके उस बाबा साहिब डांक ट्रम बेट करने उस वक्त परेस को कितने लतार लगाई है कि यह मेरे पीछे सुरू से मेरे पीछे लगी हुए है कारण क्या है कि मैं अपने लोगों को भला करना चाहता हूं यह हमारे लोगों का खात्मा करना चाहते हैं उन्हें अधिकार नहीं देना तो वो डांक ट्रम बेट कर को या कोई और हो यह उसको परिशान करेंगे परिशान करते हैं यह इसलिए मुझे इन अख़बारों की कोई चिंता नहीं है यह अख़बारों की वज़े से मैं अपना अंदोलन नहीं चला रहा हूँ यह मेरे खिलाब कितने जहर उग लें जितना कभी यह ने का तुम मुझे अपने साधर आनना समिध्दान नहीं था दुनिया जो समिधान उन्होन ने अपने muscles को सम्मानित करने का फैसला गिया उन आमरीका बुलाया अमरीका जाने से पहले दांक著 आंबेट कर कौने नहरू कि नहरू ने कहा के डांक्टर अमबेटकर साथ आप अमरीका जा रहे हैं, आप हमारे देश की छवी का ख्याल रखना, बाबा साब उसके बारे मैं जरूर इमानतारी से बताउंगा, मगर देश की मेरे जीवित रहते, उसकी प्रतिश्ठा को कोई बट्टा लग जाए, ये डांक्टर कोई समjach नहीं, कोई बाबा साहिब डाख टम्बेट कर को इर दुनिया का सब से बड़ा सम्मान मिलें का वर्णन नहीं इस भारत वर्ष की किसी भी भी शुजदाले ने उनको कोई सम्मान नहीं दिया एक उस्मानिया यूनिवस्टी जो हैदरबाद में है वहां से जरूर उनको एक उपाधी मिली हम उनके पिर्तिक करतक गये हैं ये मुसलमानों को गाली देते हैं मुसलमानों के खिलाफ हमारे बच्चों को भड़काते हैं औ बच्चों को तो बिचारे शरीफ हैं को तो पता रही रहे हैं मगर जिस व्यक्ति को पता है मैं चलकपट कर रहा हूं फिर भी वह चलकपट करता है तो पापका भागी वह है उसको भुगतना पड़ेगा तो बाबा साहिब डांक टम बेट करने अपने जीवन में जो चार प बाबा साब ने रखा तो मैं जानता हूं कि एक ऐसा अफसर बन गया था महाराश्टर की गाओं गाओं में बड़े बड़े पेड़ के नीचे लोग बैठे रहते थे बाबा साब का अखबार आएगा और जब बाबा साब का अखबार आता था लोग उसके खुशी कमारे इसले ना एक पmerceमाचार पत्र ने बाबा साहिब डांक टमबेट करके आंदुरंड को घर घर तक कैसे पहुक्चाया व Biz घणदा से पता चलता है रहते थे के रेडियो पर तो whilst सवामी भक्ति चलती थे अंग्रेसस की पढ़ती हमारा तो इस देश के मीडिया को अब आज भी उठा कर देख लो इस देश के समाचार पत्रों को पत्र पत्रिकाओं को जो जंडर नहता था कते तो मुख्यधारा के पत्र पत्रिकाएं हैं उसमें आज भी देखके ये पता चलेगा इस देश में बोध रहते ही नहीं है इस देश में पराकरम से तोड़ सकते हैं, कैसा पराकरम? जैसा बाबा साहिब डांक टम बेट करने करके दिखाया था, बाबा साहिब बड़े तत्पर थे, जितनी भी काम उन्होंने अपने जीवन में किये, जान हतेली पर रख करके किये, उनको ये पता होता था, उन्होंने जब धम दिक् बहुत बड़े विद्वान विख्वु थे जब बाबा साहिब डांक्टरम बेटकर की दीख्षा हुई थी 14 और 15 अक्टूबर 156 को डाकपुर में तो वो बी एच्चू में सारनाथ में पाली पड़ाते थे और बाबा साथ के फैवरिट मॉंक थे वो आ गए अपने सीना खोल के आगे और RSS के मंच के बाहर जाकरके बोले के डांक्टरम बेटकर हम्ला करने वालों पहले तुमें इसा बनते है एच्चू सद्धा तिस्षा के सीने में गोली उतारनी पड़ेगी बाद में बाबा साहिफ डांक्टरम बेटकर तक तूम जाओगे मगर बाबा साहिफ ड उन्होंने धमका दिया तो इसका मतलब नहीं हम उनकी धमकी में आ जाएं मगर अपनी सुरक्षा का इंतिजाम करने का तो हमको पूरा अधिकार है न तो बाबा साब जो वह पहुंचे और वो धम दीक्षा संपन हुई इस देश के मीडिया ने इतना अनरगल किया इतना अनरग जब दिया ना बाबा साब ने क्या भाषा बोली बाबा साब ने यह भाषा बोली यह देखा इस बामन के बच्चे सावर करको हमारे खिलाफ अपने मूझ से क्या पखाना उगला है यह बाबा साब के शब्द थी यह क्यों कहाना पड़ा क्योंको वास्टिकता थी अरे तु समय तक यह चाते थे इस देश से जाती वाद समाप्त हो वर्ण में वस्ता समाप्त हो शुरू में जब महाड सत्य गिरे चल रहा था तो उनकी एक सबसे बड़ी मांग थी अब आप खेर मोड़े के जो बारा खंडा आए हैं हिंदी में उसे आप पढ़ेंगे तो पता चलें ब हो गालते में हैं कि हम बाबा साहिब डांक टम वाकत कर जैसए कड़ पर पहुंचेए नहीं अबी तोरे तो तुम बाबा साहिब डांक टम बेटकर के पैर की धूल के बराबरे भी नहीं हो, एक राष्ट भक्त व्यक्ति, एक समाज भक्त व्यक्ति, उसके मकाबले में गद्दार और विकाव व्यक्ति कहीं टिकता नहीं, इसलिए एक बात मैं आपको जरूर बताऊंगा, आज एक नारा लगता है, सारे देश में, इस देश में जो आरेसे से है, वो एक परचार कर रही है, बड़ी संजीदगी से एक परचार कर रही है, वो बड़ा जूटा परचार है, मगर बड़ी इमानदारी से कर रही है, कह रही है, कि बोध और हिंदू तो एक ही होते हैं, बोध धरम तो हिंदू धरम का हिस्सा है, भगवान अब बौत धर्म और हिंदु धर्म एक है और दूसरी तरफ तुमने धार्मिक स्वतंतरता बिल के नाम पर बौत धर्म ग्रेंड करने वालों को तुम जेल में डाल रहे हो यह तुमारी करणी और कथनी का अंतर है अरे अगर तुम वाकई भगवान बुद्ध को विश्रू का अवत तुमने वो सारे काम किये हैं उससे कुछ बनने वाला नहीं है आओ हम बाबा साहिब डांक टम बेट करके जीवन से कुछ प्रेणा दायक परसंग वो बता रहे हैं आपको जो हमारे लोगों ने आसानी से नहीं सुने होंगे मगर मेरा काम तो दिन और रात लिखने और आज आते हैं आज लोगों को यह पता नहीं है कि बाबा साहिब डांक टम बेट कर जब बोट धरम जब उन्होंने धर्मांतरन की घोशन की ती यह वला में तो उनके पास बहुत सारे लोग आए लोगों को नहीं पता बाबा साब का पोप से भी सामना हुआ पोप का बतलब क किरिशनीटी का सबसे बड़ा बिशाप दरब गुरू बाबा साब कर उनका अभी अमेरिका में एक पेज का एक कवरे जाई है आपको चाहिए तो हम दे देंगे हमने उसका हिंदी अनुवाद भी कराया है उन्होंने पोप ने बाबा साब को बुलाया शायद उनकी मुलाका साथ या इंडिया में होगे अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले